Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan Police service commission की तरफ से बम्पर वैकेंसी का जो है notification जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान सरकार की तरफ से पुलिस की बम्पर वैकेंसी का notification जारी कर दिया गया है। जिन candidate जो है पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे थे और इनके लिए लगातार तैयारी कर रहे थे, उन सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। और जो candidate इस भर्ती का इंतजार कर रहे थे उन सभी के लिए भी बम्पर वैकेंसी का notification आ चुका है। और यह notification रिलीज किया गया है तीन तारीख को, यानी कल के दिन रात के साढ़े नौ बजे इस notification को राजस्थान सरकार द्वारा इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर, जैसा कि दोस्त देख सकते हैं, राजस्थान लोक सेवा आयोग ने इसकी notification जारी कर दी है। इसके बारे में पूरी आपको एलिजिबिलिटी कैटेगरी और साथ ही मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने फॉर्म को कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। क्योंकि दोस्तों अगर एक बार भी इस फॉर्म को गलती होती है तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपकी जो है इसी वजह से आपकी फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को प्रॉपरली पूरी तरह से देखना है। तो पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी कैटेगरी के बारे में, आपकी क्या क्या रहने वाली है और कैसे कैसे रहने वाली है। और post नेम, आपकी एरिया टीएसपी या नॉन टीएसपी की कितने पो, post हैं और इसमें नॉन टीएसपी और टीएसपी की क्या से एलिजिबिलिटी कैटेगरी लेंगे, पूरी इंस्ट्रक्शन मैं आपको पहले शॉर्ट में बता देता हूँ, फिर मैं आपको notification के माध्यम से बता दूंगा। जैसा कि दोस्तों ये जो है मैं आपको बता देता हूँ कि जो एप्लीकेशन जो स्टार्ट की गई है, लगभग एप्लीकेशन स्टार्ट की गई है नौ दो दो हज़ार इक्कीस को ये एप्लीकेशन जो है आपकी ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगी और नौ तारीख से आपकी ऑनलाइन आवेदन मंगाई जाएगी। और जो ये इसकी लास्ट डेट रहेगी वो दस तीन दो हज़ार इक्कीस तक रहेगी, यानी आपको एक महीने के पूरा समय मिलेगा आपको इसकी ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। अब मैं दोस्तों बात कर लेता हूं कि ये जो है आपकी जो है फ़ी कितने लगने वाली है। तो जनरल और जो ओ बी और ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस को इसमें जो है तीन सौ पचास रुपये देना पड़ेगा और एस सी और एस टी को जो है देना पड़ेगा, इसमें आपको जो है अढ़ाई सौ रुपया आपको इसमें देना पड़ेगा। यह मैं आपको बता चुका हूँ। अब दोस्तों आगे बात कर लेते हैं कि इसमें जो है आपकी एज कितने कितने समय तक काउंट की जाएगी। मैं आपको यहाँ से पूरी इंस्ट्रक्शन स्टेप बाय स्टेप बता सकता हूँ, क्योंकि दोस्तों आपकी एज कितनी मानी जाएगी मैं पहले आपको शॉर्ट में notification दे देता हूँ। ये जो आपकी एज जो यहाँ पर दोस्तों जो आपकी एज काउंट की जाएगी वो आपकी मानी जाएगी एक एक और 2001 जो दो जो 2022 तक जो है आपकी एज काउंट की जाएगी। इसके अलावा अगर आपकी इससे एक दिन भी ज़्यादा होती है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं हैं। इसी के अंदर दोस्तों आपको ना 20 साल से कम रहना है ना 25 साल से ज़्यादा रहना है। अब जो यहाँ पर एससी और एसटी और ओबीसी को कितनी छूट मिल रही है, तो दोस्तों दोनों को ही पाँच साल की छूट मिल रही है। जो candidate जो है ओवर एज हो चुके हैं वो अपने जो है एज रिलैक्सेशन के चलते इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो है candidate जो है एससी, एसटी और ओबीसी को इसमें छूट मिली है।
और मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि जो टीएसपी और नॉन टीएसपी की कितनी फॉर्म है। जैसे कि दोस्तों जो है पोस्ट सब इंस्पेक्टर की जो है सब इंस्पेक्टर एरिया जो एसपी की है जो है तो वो नॉन टीएसपी में आपकी 663 post है, जिस पर आपको जो है बैचलर डिग्री होने चाहिए। चाहे अगर आपकी जो है इंटरव्यू से पहले भी आपकी जो मान लीजिए लास्ट सेमेस्टर आपकी चल रही है या लास्ट चल रही है तो दोस्तों आप इस फॉर्म को फिल कर लीजिएगा। क्योंकि दोस्तों अगर जब इंट्रो के लिए आपको बुलाया जाएगा तो आपको जो है अपनी पूरी डॉक्यूमेंट लेके जानी पड़ेगी। अगर इंट्रो से पहले आपकी जो है कंप्लीट नहीं हो पाती है तो फिर आप इस फॉर्म को मत भरिएगा, क्योंकि दोस्तों जब भी आपकी फॉर्म की ये इंट्रो बुलाई जाएगी तब आपको ये डॉक्यूमेंट लेके जाना पड़ेगा। इसमें ऐसा कोई नहीं है कि फॉर्म भरते समय ही आपको इसके लिए रिक्रूटमेंट मांगा गया है। तो दोस्तों आप जो ग्रेजुएट कर रहे हैं या जो आपकी जो है बैचलर डिग्री है तो आप उसके अनुसार भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो हम आपको फॉर्म भर के भी स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे, या मान लीजिए आपके 10 दिन में ग्रेजुएशन पूरी हो जाएगी तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। एक महीना बाद भी या दो महीना बाद भी आपकी जो हो सकती है तो उसके अकॉर्डिंग आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं बात कर लेता हूँ, यही दोस्तों है सभी के जितनी post है इन पे इनको ग्रेजुएट होना जो है बैचलर डिग्री इनके पास होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर जो सब इंस्पेक्टर आईबी की जो निकाली गई है वो 63 post है, नॉन टीएसपी, टीएसपी में एक post है। जो आपकी जो यही है जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चारों post आपकी जो बताई गई है यहाँ पर मैंने बता दिया है। तो अब जो जो है आपकी जो है जो category वाइज जो है आपकी वैकेंसी डिटेल है आप इसे भी देख सकते हैं कि यूआर के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ओबीसी के लिए और एससी के लिए एसटी के लिए कितनी कितनी post है आप यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पर जो आपकी जो फिजिकल जो एलिजिबिलिटी कराई जाएगी आपकी जो है रिटन टेस्ट के बाद, उसमें आपकी जो है फीमेल की और मेल की कितनी हाइट रहेगी मैं आपको बता देता हूँ। जो आपकी जो इसमें मेल की, पहले मैं आपको मेल की बता देता हूँ इन्फॉर्मेशन। जो आपकी मेल की जो हाइट रहेगी वो आपकी 160 सीएमएस रहने वाली है। यहाँ पर आपकी जो चेस्ट रहने वाली है वो आपकी 81 जो है 81 रहने वाली है और फुला के जो है आपकी जो है 86 रहने वाली है। तो यहाँ पर जो है मिनिमम वेट इसके लिए मेल के लिए रखा नहीं गया है। अब यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ फीमेल की। फीमेल की जो हाइट मांगी गई है वो आपसे मांगी गई है 152 जो है सीएमएस मांगी गई है और जो है चेस्ट उनके लिए कुछ नहीं है, उनको ना है इसके चेस्ट में उनकी कोई नहीं है। और जो उनकी वेट मांगी गई है वो 47.5 केजी होनी चाहिए, इतनी तो उनकी होनी चाहिए। और दोस्तों फॉर्म सबमिट आपकी जो है की जाएगी, फॉर्म सबमिट आपकी जो मिलने वाली है वो आपको जो है नौ दो दो हज़ार दो से मिलेगी। जैसे ही दोस्तों फॉर्म आएगी उसके लिए भी आपकी वीडियो अलग से बन के तैयार हो जाएगी, आप उसे प्रॉपरली देख लीजिएगा।
तो अब जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी टीएसपी के कितने पद हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपकी टी जो आपकी टीएसपी है उसकी कितने पद हैं एरिया वाइज यूआर के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, आपकी ओबीसी के लिए, एमबीसी के लिए, एससी के लिए और एसटी के लिए टोटल यहाँ पर देख सकते हैं। TSP non TSP area wise यहाँ पर पूरी पोस्ट को बताया गया है। आप यहाँ से इसकी पूरी इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं आप यहाँ से। और मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि जो आपकी योग्यता है यहाँ पर दोस्तों वही चीज़ में लिखी गई है कि जो आपकी जो अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं मान लीजिए इस भर्ती का, अगर आपकी ग्रेजुएटेड होने में मान लीजिए एक महीना भी टाइम है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं सरल भाषा में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर थोड़ी टेढ़ी से घुमा के लिखी गई है जो समझना काफ़ी मुश्किल है। तो उसके लिए आपको चिंता नहीं करना है, आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी जो है योग्यता में कितनी आपकी छूट मिली है, यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी एज में रिलैक्सेशन मिली है। अब यहाँ पर हम आपकी पे स्केल की बात कर लेते हैं कि आपको कितनी वेतन मिलेगी, जो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ कि जो आपकी वेतन कितनी होने वाली है और साथ में कितनी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको जो है जो है ओबीसी जो है जनरल और ओबीसी को क्या लगने वाली है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एससी एसटी को क्या लगने वाली है। यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन आप इस वीडियो में देख सकते हैं। और साथ में मैं आपको बता देता हूँ कि जो आपकी वेतन कितनी मिलने वाली है, वो भी दोस्तों वेतन आपको अच्छी खासी वेतन मिलने वाली है, जो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपकी पहले सब्जेक्ट के बारे में दिया हुआ है, जिसमें आपकी जो है सब्जेक्ट हिंदी आपको आनी चाहिए और जो है आपकी जनरल नॉलेज और जो है जनरल साइंस के बारे में भी आपको नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसी के बारे में ड्यूरेशन आपको दो घंटा दो घंटा आपकी दो दो सौ मार्क्स के हैं, यहाँ पर आपकी जो है एग्ज़ाम कराई जाएगी जिससे आपकी सिलेबस है। अब साथ में हम बात कर लेते हैं कि जो आपकी फ़िज़िकल ट्रेनिंग के बारे में और साथ में इसकी जो है कितनी फ़ी आपको इस महीने मिलने वाली है, कितनी आपको पे मिलने वाली है, कितनी आपको पे स्केल मिलने वाली है। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं पे स्केल की, जो आपको यहाँ पर देख सकते हैं जो पे स्केल मिलने वाली है वो एल इलेवन ग्रेड के पहले में जो है आपको चार हज़ार दो सौ की मिलने वाली है वेतन। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपको दी गई है। तो अगर और कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं, आपकी पूरी सहायता की जाएगी स्टेप बाय स्टेप। अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन आएगी या कोई भी समस्या है तो कमेंट करके बताइएगा, आपकी पूरी समस्या को दो मिनट के अंदर, पाँच मिनट के अंदर जो है आपकी हर कन्फ्यूजन को दूर कर जाएगा। अगर किसी तरह का और कोई भी दिक्कत आता है तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। हमारे चैनल study zone के माध्यम से आपकी कमेंट के माध्यम से पूरी तरह से सहायता की जाएगी। और दोस्तों जो है राजस्थान लोक जो लोक सेवा आयोग के जो है अजमेर की तरफ से ये आपकी जो है पुलिस की बम्पर वैकेंसी निकाली गई है। आठ हज़ार फिफ्टी सेवन पोस्ट पर आपकी निकाली गई है और कैंडिडेट इस भर्ती का काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे थे, उन सभी के लिए बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। जल्द से जल्द आप इसकी जो है फॉर्म अप्लाई कर दें और जो है आपकी जो है लिंक एक्टिवेट नौ दो दो हज़ार इक्कीस से कर दी जाएगी, यानी आपको चार या पाँच दिन और इसके भर्ती के अप्लाई करने के लिए रुकना होगा। और दोस्तों जो कैंडिडेट ग्रेजुएट कर चुके हैं और साथ में उनको लगता है कि हमारी जो है डिग्री आ जाएगी एक या डेढ़ महीने में, तो आप भी इस फॉर्म को ज़रूर भर दीजिएगा। कोई भी कन्फ्यूजन हो कमेंट के माध्यम से ज़रूर पूछेगा, आपकी सहायता पूरी की जाएगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक करेंगे और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि कोई भी रिक्वायरमेंट आती है तो सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक वो इस इन्फॉर्मेशन को स्टेप बाय स्टेप करके शेयर किया जाता है। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करेंगे और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।